अपसब्द एक संत अपने अन्याई के साथ सैर कर रहे थे एक व्यक्ति उनके निकट आया और उन्हें बहुत अपसब्द कहे लेकिन संत मस्कुरा रहे उस व्यक्ति के जाते ही अन्याई ने संत से पूछा की आपने उस दुष्ट की बातों का जवाब क्यों नहीं दिया संत कुछ नहीं बोले और अन्युआई को अपने पीछे आने का इशारा किया संत अपने कच्छ में चले गए और उसे बोले तुम यहीं रुखो मैं अभी आया संत कमरेशे निकले तो उनके हाथों में मैले कपड़े थे उन्होंने अन्युआई से कहा अपने कपड़े उतार कर यह कपड़े धारर कर लो उन कपड़ों में बड़ी तेज अजीव सी दुरगंद आ रही थी उसने उन कपड़ों को दूर फेक दिया संत बोले जब कोई तुम्हें बुरा भला कहे तो तुम क्रोधित होकर उसे के फेके हुए अफसब्द धारल करते हो अपने शाब सुतरे कपड़ों की जग़े इसलिए जिस तरह तुम अपने साब सुतरे कपड़े की जग़े ये मैले कपड़े नहीं पहन सकते उसी तरह मैं भी उस आदमी के फेके हुए अब सब्द को कैसे धारल करता चाहे कोई कुछ भी कहे बेपरवाह होकर रहो बजन सुमिलन करू राधे राधे धनिमाद दोस्तों